एक्चुअली अक्सर ऐसा होता था कि कस्टमर जो painting खरीदना चाहते थे वो ऑलरेडी बिक चुकी होती थी। तो मैंने उठाई अपनी पेंटिंग्स और निकल पड़ी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने। कई वेंडर्स के पास धक्के खाए, कहीं पेपर की क्वालिटी खराब मिलती तो कहीं कलर्स की। उन्हें ये समझ ही नहीं आ रहा था कि ये जेरोक्स नहीं आर्ट प्रिंट है। तकरीबन एक साल बाद फाइनली मिली मुझे एक ऐसी जगह जहाँ पेपर के टेक्सचर से।